इज एक लास आपनों को डिस्प्लेय पे दिख रहा होगा यह वन क्लास के लिए भी एंग लुके जी ए वन क्लास के तीनों मैंद में मिलेगा आप्टर का मतलब होता है बाद में कि बिफोर का मतलब होता है पहले यहां एंड का मतलब क्या होता है और बीटमिन का मतलब क्या होता है कि बीट या बीटमिन ठेड के बाद में क्या आता है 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 फोर के बाद में क्या आता है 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 इसी परकार से दिया है 2 comes before 3 3 के पाले क्या आता है? 3 के पाले क्या आता है? 2 2 2 अब दिया हुआ है between 5 is in 5 किसके किसके बीच में आता है? 5 4 and 6 4 and 6 यहाँ एक जांपल से समझ लेना है 5 comes after 4 4 के बाद में क्या आता है? 5 2 comes before 3 3 के पाले क्या आता है? 2 2 5 is in between 4 and 6 6 6 और 4 के बीच में 5 है यानि कि 4 और 6 के बीच में क्या आता है? 5 समझ में आ गया? चलिए एक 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 इसमें से बता दे रहे हैं बाकी आप लोग बना लेंगे ठीक है? इसके बाद में बिफोर का मतलब क्या होता है? पाले? पाले 3 के पाले क्या आता है? 9 के पाले? 8 4 के पाले? 3 अपनों इसको वीडियो को रोक करके बनाने में अब चलिए बीट मिन का पतलब क्या होता है बीच में तो टू और फोर के बीच में क्या आता है थीरी थीरी फाइप और सेवर के बीच में क्या आता है थीरी और फाइप के बीच में क्या आता है थीरी और फाइप के बीच में क